ओम शान्ती प्रामण जीवन की शुरुवात हम सब का इश्वर्य बच्चपन प्यारा समय जो संगम युक का शुरुवाती दौर है जिसके आधार पर ही हम आगे का सफर तै करते हैं और इस जीवन में उतार चड़ाब जब आते हैं तो बाबा हमें उसी इश्वर्य बच्चपन को स्मृती में लाने को कहते हैं क्योंकि वो बच्चपन बहुत प्यारा है उमंगुच्सा वाला है तो अपने इस जीवन को सदा ही उमंगुच्सा में रखने के लिए उस इश्व बाब की हम बच्चों प्रती माया से सावधानी, माया की युद्ध में हार नहीं जाना, भाग नहीं जाना, अगर भुलाया तो रोना पड़ेगा शुव बाब को याद करने से क्या फाइदे होते? पवित्र बनते, भारत पावन बनता, विकर्म विनाश होते, सुख का वर्सा मिलता, स्वर्ग की बाच्चाही मिलती शुव बाबा को याद ना करने का क्या परिणाम होता? च्रिबिनल बैठेगी, बहुत रोना पड़ेगा, बहुत पच्टाना पड़ेगा, विकर्म विनाश नहीं होंगे, पापों का बोज़्ा रह जाएगा, धर्मराज साक्षातकार कराएंगे इश्वरिय बच्चपन को भुलाने का क्या परिणाम होगा? रोना पड़ेगा, उँच तेउच वर्सा गमा देंगे सत्गुरु का निंदक बनने का क्या परिणाम होगा? सजा खानी पड़ेगी, पद कम हो जाएगा क्या होने से क्या होता है? माया जीत बनने से देवता वर्ण में जाते, बाप को फारकती देने से अधम गती को पाते, सत्युग में पुनर जनम लेने से नाम रूप बदल जाता, फुल पास होने से सूर्यवन्शी घराने में राज्य मिलता, बाप त्वारा भारत का कि नौलेज को न जानने से भारत्वासी अत्वा सब बच्चे दुखी होते। क्या बनने से स्वर्की बाद्शाही मिलती है। आज्याकारी वफादार। होली हंस की विशेष्टा क्या है। ये दिव्य बुद्धी का वाहन है। तीलों लोकों की सेर कराता सभी वहनों से तीव्रगती वाला है। किसको क्या कहा जाता है। परमपिता परमात्मा को रुद्र। होली हंस बुद्धी को दिव्य बुद्धी। श्री श्री को परमपिता परमात्मा। परम्पिता परमात्मा के पास जाने की यात्रा को, रुहानी यात्रा, क्षीर और नीर, मोती और पत्थर को पहचान, मोती ग्रहन करने वाले को हन्स. सर्वश्रेष्ट सेवा क्या है? अपनी सर्वशक्तियों को अन्ने के प्रती विल करना. नंबर वार पद कौन से है? सौ मार्क्स सूरेवन्शी नंबर वन, थोड़े कम मार्क्स सेकेंड नंबर, तेटिस प्रतीशत मार्क्स पीछे राज्य मिलेगा. शृवब बाबा कब आते हैं? जब पढ़ाना होता है, जब पतित स्रिष्टी को पावन बनाना होता है. सत्युक्त रेता में किसी भी आत्मा को कर्म कूटने क्यों नहीं पड़ते हैं? क्योंकि सत्युक्त रेता में जो भी आत्मा आती हैं, वो संगम की ही प्रालब्द भोगती हैं, उन्होंने संगम पर बाप द्वारा ऐसे कर्म सीखे हैं, जो 21 जनम तक उन्हें कोई कर्म कूट बनाने की सेवा करनी है, कभी कोई उल्टा कर्म कर सत्गुरु की निंदा नहीं करानी है, मम्मा बाबा जैसा पुर्शार्थ कर सूर्यवन्शी राजाई पद लेना है, ये थी आज की मुरली की विशेश बाते, ज्यान के सागर बेहत के बाप ने हम बच्चों को स्मृति दिल आई है, कि उँचपद की प्राप्ती के लिए हमें अपने इश्वरिय बच्चपन को सदा स्मृति में रखना है, और सूर्यवन्शी राजाई में उँचपद पाने के लिए इस स्मृति में रहने के साथ साथ हमें आज्याकारी और वफादार बनकर भी रहना है, ओम शान् आई है, और स्मृति में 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